और आज मैंने वो कर दिखाया ना जो मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि करना है, मेरे को करना है, लेकिन मुझे कोई यकीन नहीं था कि हो जाएगा। तो यहाँ पे मकर संक्रांति का इवनिंग है और यहाँ पे जो हम थाली तैयार किए हैं, यहाँ पे चोखा हमारा बन चुका है और भिंडी का भुंजिया बनाने हैं। और ये भिंडी, ये देख सकते हैं, इसमें हम भिंडी रखे हैं, वन वीक पहले का भिंडी है, इसको काट के फ्रीजर में रख दिए थे, वॉश करके काट के, जैसे धनिया पत्ता वगैरह रखते हैं तो उसको रख दिए। और अगर अभी तक रखते ना तो भिंडी कब का ख़राब होके फेंका गया रहता। लेकिन आप यकीन नहीं मानोगे, मेरे को लगता था कि भिंडी ऐसे रखेंगे और भिंडी में पानी छूटता है, और जब पानी छूटता है तो भिंडी अच्छा नहीं बनता है। तो पता नहीं कैसा होगा, तो कभी रखे नहीं। हाँ, ग्रेवी वाला लंबा लंबा भिंडी काट के ग्रेवी मिक्स वेज में बनाने के लिए वो रखते हैं, वो हमको पता है कि बन जाएगा। लेकिन छोटा छोटा भुंजिया के रूप में बनाना, भाई हम पास हो गए, सही बोलो तो। अब तो मेरा का मेरा जो हेडेक था ना, हमेशा जाना शॉपिंग करने के लिए, भिंडी लेना है भिंडी लेना है, अब हम भिंडी ला के फ्रीजर में कट करके रखने वाले हैं। अब बार बार झंझट इंडियन शॉप का नहीं, क्योंकि इंडियन शॉप में जाओगे ना पचास सौ यूरो तो ऐसे खर्चा हो जाते हैं ना कि मत पूछिए। तो यहाँ पे भिंडी मस्त हुआ था, क्वांटिटी थोड़ा सा ना हम ऑयल का ज़्यादा रखे थे, अब प्याज दो तीन प्याज दिए थे, बाकी कुछ नहीं दिए। अब मसाला ऐड करके आपको लास्ट में इसका रिजल्ट दिखाते, इतना ही टेस्टी बना। और इनको बताइए एकदम सरप्राइज हो गए कि सही में फ्रीजर में रख के, तो मतलब कहते हैं ना पास हो गए भाई। इतना दिन से सोचते थे कि भिंडी का भुंजिया नहीं बन पाएगा, फ्रीजर में नहीं रखा पाएगा। अब ये ट्रिक क्या हो गया है, ये ट्रिक कर लिए तो अब हमको बार बार इंडियन शॉपिंग करने नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं मस्त ये है लुक, देखिए हमारा भिंडी का भुंजिया का, बहुत जैसे आप फ्रेश भिंडी लाते हो ना बनता है वैसे ही ये भिंडी बन चुका है। तो अगर कभी किसी ने ट्राई नहीं किया तो कीजिए, हम तो बिल्कुल ही ट्राई की और बहुत हैप्पी है कि मेरा फेवरेट भुंजिया बन चुका और अच्छे से।